करनाल के घृरुंड़ा में नए साल की पहली ही रात्री को वाड नमबर आठ में चोरों ने चोरी की घटना को अंजाम दिया सेंद मारी के दुरान लाखों का कैश वे कीम्टी समान लेकर चोर मोके से फरार हो गए पारस अरोडा ने जानकारी दे की चोरों ने चट के रास्ते एक जहाकी के सरीय तोड कर एंट्री की और गोदाम के ओफिस में रखा 3 लाख का कैश वे एक LCD वे एक लैप्टोप वे अन्य समान लेकर फरार हो गए जब गोदाम के मालिक पारस अरोडा को उसके नोकर के द्वारा अल सुभह चार बजे के करीब जानकारी मिली की गोदाम का लोग खुला है जिस पर पारस अरोडा ने आकर मोके पर देखा तो ओफिस में समान बिखरा पड़ा है और मोके से LCD लैप्टोप और 3.5 लाख रुपे का कैश गायब मिला तो इसके बाद पारस अरोडा ने पुलिस को इसकी सूचना दी और मोके पर पहुँचकर पुलिस ने FSL की टीम को इसकी सूचना दी FSL की टीम भी मोके पर पहुँची और इसकी जाच शूरू कर दी CCTV फुटेज में चोरो द्वारा एंट्री करते देखा चा रहा है पुलिस ने बताया कि CCTV से पहचान होने के बाद ही चोरो को गिरफतार किया जाएगा फिलहाल मामले की जाच की जा रही है सब्सक्राइब की और बाकिस मान चुरा के लिए सब्सक्राइब करना रिकॉर्ड ही है डिवियर अपने पास है लिए हमारे पास है चेक किया गया है क्या कुछ सामने आए उसमें साफ चलिए ने दिखा जे रहे हैं कि जो इसाल वगर रखे हो नहीं यहां जो ऑफिसे इसमें कैसे एंट्री करें हैं तो कैसे यहां से लेगे हैं पुली साही है मुपेट पुली साही है जो इसके बाद भी याए है जे बीडी बैंक्वेट्स लाए हैं इंक्रेडिबल मारिच पलेस राज घराना जे बीडी बैंक्वेट्स लाए हैं जे बीडी बैंक्वेट्स एंटर्पाने के लिए बल इकन को क्लिक कर हुमारी चैनल को लाइब शेयर और सुब्सक्राइब करें हैंने बाद